तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar को पढ़ने वाले हैं। Urdu qawaid के अंतर्गत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है Sabqa और लाहका। आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट Sabqa को समझने वाले हैं कि Sabqa kya hai, Sabqa को पहचानने का ट्रिक बताया जाएगा। मतलब पूरा का पूरा मैं आप लोग को Sabqa ही बता देने वाली हूँ, इससे क्वेश्चन आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे। और फिर इसके जस्ट अगले वीडियो में लाहका को बता दिया जाएगा कि लाहका किसे कहते हैं और लाहका को पहचानने का ट्रिक क्या है। ठीक है, मतलब कि Sabqa और लाहका ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे आप लोग के एग्जाम में हर साल बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा कर देख लीजिए, ठीक है ना, चाहे क्लास टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ हो, हर एग्जाम में तो Sabqa लाहका से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ के अलावा किसी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज के इस वीडियो में कंप्लीट समझिए कि मैं आप लोगों को Sabqa बता देने वाली हूँ, एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़कर नहीं आएंगे इस टॉपिक से। ठीक है, तो वीडियो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्टार्टिंग से लेकर अंत तक पूरा कंप्लीट देखिएगा ताकि इस टॉपिक से एक भी क्वेश्चन और एक भी डाउट आप लोग के माइंड में ना रहे। ठीक है, पूरा कंप्लीट आज के इस वीडियो में हम लोग Sabqa को समझेंगे और इसके नेक्स्ट वीडियो का भी आप लोग इंतजार कीजिएगा, बहुत जल्द इसका नेक्स्ट वीडियो भी अपलोड होगा जिसमें लाहका को मैं आप लोग को कंप्लीट बता दूंगी। ठीक है, और स्टार्ट करने से पहले, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग को पता ही क्या करना है, लाइक करना है वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। आप लोग शेयर करने में बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हैं, आप लोग कंजूसी ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा दबा कर शेयर करें। व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी हैं वहाँ पर शेयर कर दें। आज का ये वीडियो काफ़ी धुआंधार, धमाकेदार और इंटरेस्टिंग होने वाला है, दबा कर शेयर करें। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। मेक श्योर कि आप लोग नोटिफिकेशन बेल ऑन करके ऑल पर, ऑल का जो ऑप्शन आता है उस पर क्लिक कर लिए हों। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि Sabqa किसे कहते हैं, आखिर Sabqa है क्या। ठीक है, देखिए Sabqa को इंग्लिश में कहा जाता है प्रीफिक्स और हिंदी में कहा जाता है उपसर्ग। आप लोग पढ़े भी होंगे हिंदी इंग्लिश में, नहीं पढ़े होंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। आज के इस वीडियो में तो आप लोगों को सबसे पहले हिंदी इंग्लिश में ही बताऊंगी और तब मैं उर्दू में लेकर जाऊंगी ताकि आसानी से समझ में आ जाए। देखिए हिंदी में उपसर्ग होता है और इंग्लिश में प्रीफिक्स होता है, यानी कि वैसा अक्षर या फिर अक्षरों का समूह जो किसी शब्द के शुरू में जुड़ जाए और एक नया शब्द बना ले तो उसे कहते हैं हम लोग क्या, हिंदी में उपसर्ग, इंग्लिश में प्रीफिक्स और उसी को उर्दू में कहा जाएगा क्या, Sabqa. जैसे कि सब्सक्राइब एक वर्ड है, अब सब्सक्राइब के आगे अन लगा दिया जाए, अन में दो अक्षर है यानी कि दो लेटर है, यू एन अन, यानी कि दो लेटर का ये ग्रुप है, दो अक्षरों का ये समूह है। तो सब्सक्राइब के आगे अगर अन लगा दिया जाए तो एक नया शब्द बन जाएगा अनसब्सक्राइब। अनसब्सक्राइब का मतलब सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो एक नया शब्द बन गया ना अनसब्सक्राइब, सिर्फ अन लगने की वजह से। तो ये अन दो अक्षरों का जो समूह है अन, इसी को क्या कहेंगे, इंग्लिश में प्रीफिक्स कहेंगे, हिंदी में उपसर्ग कहेंगे और उर्दू में इसको कहा जाएगा Sabqa. उसी तरीके से एक वर्ड है लाइक, लाइक के आगे अगर डिस लगा दिया जाए तो डिसलाइक एक नया शब्द बन जाएगा। लाइक का मतलब होता है पसंद करना और डिसलाइक का मतलब होता है नापसंद करना। तो डिस, डी आई एस, इसमें तीन अक्षर है यानी कि तीन अक्षरों का ये समूह है, तीन लेटर का ग्रुप है। तो डिस को क्या कहेंगे, डिस लगने की वजह से ही तो नया शब्द बना है डिसलाइक, तो डिस को कहेंगे इंग्लिश में प्रीफिक्स, हिंदी में क्या कहेंगे उपसर्ग, और उर्दू में कहेंगे Sabqa. अब ज़रा उर्दू लैंग्वेज वाला मैं डिफिनेशन दे देती हूँ ताकि उर्दू में आप लोग समझ जाए, बस उसी फंडे को उर्दू में ला देना है। वैसा हर्फ, हर्फ का मतलब क्या, लेटर, अक्षर, या फिर हर्फ का समूह, यानी कि ग्रुप ऑफ लेटर्स, अक्षरों का समूह। वैसा हर्फ या फिर हर्फ का समूह जो किसी लफ्ज़ के शुरू में यानी कि स्टार्टिंग में जुड़कर उसका मानी बदल दे और एक नया लफ्ज़ बना ले, उस तरह के हर्फ या फिर हर्फ के समूह को हम लोग क्या कहते हैं, Sabqa कहते हैं। ये हो गया उर्दू लैंग्वेज में डिफिनेशन। अब एग्जाम्पल भी ले लेते हैं, जैसे कि एक लफ्ज़ है मुमकिन, मुमकिन के आगे अगर ना लगा दिया जाए, ना में कितने लेटर हैं, कितने हर्फ है, तो नून और अलिफ, दो हर्फ हैं, तो दो हर्फ का ये समूह है ना, तो ना लगने की वजह से एक नया लफ्ज़ बन जाएगा नामुमकिन, यानी कि मुमकिन के आगे ना लग गया तो नामुमकिन, यानी कि जो मुमकिन ना हो, नामुमकिन एक नया लफ्ज़ बन गया ना, तो ये ना क्या कहलाएगा, उर्दू में Sabqa कहलाएगा और इंग्लिश में इसको क्या कहेंगे, प्रीफिक्स कहेंगे। उसी तरीके से एक और लफ्ज़ ले लीजिए, यहाँ पर एक और लफ्ज़ है जैसे कि मौजूदगी। मौजूदगी के आगे अगर गैर लगा दिया जाए, गैर में कितने हर्फ है, तो गैन, ये और रे, तीन हर्फ है, यानी कि तीन हर्फ का समूह है गैर, और गैर लगने की वजह से एक नया लफ्ज़ बन गया गैर मौजूदगी, ठीक है। तो मौजूदगी के बिना गैर मौजूदगी, तो गैर मौजूदगी में गैर क्या कहलाएगा, Sabqa कहलाएगा, ठीक है। तो इसी को तो हम लोग क्या कहते हैं, Sabqa. देखिए याद रखने का बहुत ही आसान ट्रिक है, सौ से Sabqa, सौ से शुरू, यानी कि वैसा हर्फ या फिर हर्फ का समूह जो किसी शब्द के शुरू में जुड़ जाए, यानी कि स्टार्टिंग में जुड़ जाए, उसी को क्या कहते हैं हम लोग, Sabqa कहते हैं। याद रखिएगा, सौ से Sabqa, सौ से शुरू, यानी कि जो शुरू में जुड़ जाए। तो अब यहाँ पर मैं जो इम्पोर्टेंट Sabqa है जिससे आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो यहाँ पर बोर्ड पर मैं लिख दी हूँ, आप लोग देख सकते हैं, लंबा चौड़ा मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ और इसी में से आप लोग के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर नहीं पूछे जाएंगे। अब मान लीजिए अब क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है, कोई भी एक लफ्ज़ उठा देगा और कहेगा कि बताइए इस लफ्ज़ में Sabqa कौन सा है। अब मान लीजिए एक लफ्ज़ है नौनिहाल, नौनिहाल एक लफ्ज़ है, नौनिहाल में बताइए Sabqa कौन सा है। नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, एक में नौ दिया रहेगा, बी में ना दिया रहेगा, सी में दिया रहेगा निहाल और डी में दिया रहेगा हाल। तो बताइए नौ निहाल में Sabqa kya hai, तो डायरेक्ट दिख जा रहा है नौ निहाल में नौ जो है ना वो Sabqa है। तो इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाता है कि मुंदरजा ज़ैल में से Sabqa वाले लफ्ज़ की निशानदही कीजिए, यानी कि जिस लफ्ज़ में Sabqa है ना उसकी निशानदही कीजिए, यानी कि उसको चुनिए किस लफ्ज़ में Sabqa है, ठीक है। और नीचे चार ऑप्शन दिया रहेगा, यानी कि चार ठो लफ्ज़ दिया रहेगा। अब आप लोगों को देखना है कि कौन से लफ्ज़ में Sabqa है और उसी को टिक करना होगा। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसी वजह से तो देखिए मैं यहाँ पर लंबा चौड़ा बोर्ड पर जो इम्पोर्टेंट Sabqa है जिससे आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं लिख दी हूँ। चलिए देखते हैं कौन कौन सा Sabqa है। सबसे पहला Sabqa है अन, यानी कि अन ये किसी शब्द के शुरू में जुड़ जाता है और एक नया लफ्ज़ बना लेता है। जैसे कि पढ़ता, स्टार्टिंग में क्या जुड़ गया अन, तो अनपढ़, अनपढ़ में Sabqa kya hai? अन है। उसी तरीके से अनजान, इसमें भी Sabqa है, वो है अन। जान था पहले और स्टार्टिंग में अन जुड़ गया तो अनजान। अनमोल, अनहोनी, इन सब में जो है ना Sabqa kya hai? अन, ठीक है। उसी तरीके से बद एक Sabqa है। तमीज़ के आगे बद अगर लग जाए तो एक नया लफ्ज़ बन जाएगा, बदतमीज़, ठीक है। मिजाज के आगे अगर बद लग जाए तो बदमिजाज। सुलूक के आगे अगर बद लग जाए तो बदसलूक। बू के आगे अगर बद लग जाए तो बदबू। तो ये सभी लफ्ज़ में जो Sabqa है वो है बद, ठीक है। उसी तरीके से अगला Sabqa है बे। बे क्या है? Prefix यानी कि Sabqa. ख़बर के आगे बे जुड़ गया है तो बेखबर। उसी तरीके से ख्याल के आगे बे जुड़ गया है तो बेख्याल। गर्ज़ के आगे बे जुड़ गया है तो बेगर्ज़। वफ़ा के शुरू में बे जुड़ गया है तो बेवफ़ा। तो बेखबर, बेख्याल, बेगर्ज़, बेवफ़ा, इन सभी लफ्ज़ के शुरुआत में बे जुड़ा हुआ है तो बे क्या कहलाएगा? Sabqa कहलाएगा। कायदा के आगे बा जुड़ा, बा जुड़ गया तो बाकायदा। अदब के आगे बा जुड़ गया तो बा अदब। ज़ाब्ता के आगे बा लग गया तो बाज़ाब्ता, ठीक है। तो ये जितने भी शब्द हैं इन शब्द के स्टार्टिंग में बा जुड़ा हुआ है तो बा क्या है? एक Sabqa है। उसी तरीके से गैर, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, गैर भी एक Sabqa है। गैर अगर किसी शब्द के स्टार्टिंग में जुड़ गया और एक नया शब्द बना लिया तो समझिए कि गैर क्या है? एक Sabqa है। हाजिर के आगे अगर गैर लगा दिया जाए तो गैर हाजिर, ठीक है। मौजूदगी के आगे अगर गैर लगा दिया जाए तो गैर मौजूदगी। मज़हब के शुरू में गैर लगा दिया जाए तो गैर मज़हब, ठीक है। तो इन सब शब्द के, इन सभी लफ्ज़ के शुरू में क्या जुड़ा है? गैर, तो गैर एक Sabqa कहलाएगा। उसी तरीके से खुश भी कभी कभी जो है ना Sabqa बन जाता है, जैसे कि बू, बू के आगे अगर खुश लगा दिया जाए तो खुशबू यानी कि अच्छा बू, खुशबू यानी कि अच्छा बू, अच्छा गंध, अच्छा सुगंध, ठीक है। तो खुशबू में जो Sabqa है वो क्या है? खुश। उसी तरीके से खुश किस्मत, किस्मत के स्टार्टिंग में क्या जुड़ गया? खुश जुड़ गया, तो इसमें खुश क्या कहलाएगा? Sabqa कहलाएगा, ठीक है। उसी तरीके से ज़ेर साया और ज़ेर हुकूमत, तो ज़ेर साया और ज़ेर हुकूमत आप लोग देख सकते हैं इन दोनों लफ्ज़ में स्टार्टिंग में क्या जुड़ा हुआ है? ज़ेर, तो ज़ेर क्या हो जाएगा? Sabqa कहलाएगा। लाजवाब, लाशऊर, ला हासिल, स्टार्टिंग में क्या जुड़ा हुआ है? ला, तो ला एक Sabqa है। उसी तरीके से ना भी Sabqa बन जाता है, जैसे कि काबिल के आगे अगर ना जोड़ दिया जाए तो नाकाबिल, मुमकिन के आगे ना जोड़ दिया जाए तो नामुमकिन, उम्मीद के आगे ना जोड़ दिया जाए तो ना उम्मीद, खुश के आगे ना जोड़ दिया जाए तो ना खुश, समझ के आगे अगर ना जोड़ दिया जाए तो ना समझ, ठीक है। तो इन सभी लफ्ज़ में ना जो है ना वो Sabqa है। उसी तरीके से यहाँ पर है ज़ी, ज़ी शऊर, ज़ी शान, ज़ी वकार, तो इन सभी लफ्ज़ में ज़ी क्या है? Sabqa है, ठीक है। कमज़ोर, देख सकते हैं। कम बख्त, कम अकल, तो इन सभी लफ्ज़ में स्टार्टिंग में क्या जुड़ा हुआ है, शुरू में कम जुड़ा हुआ है, तो कम क्या हो जाएगा, Sabqa कहलाएगा। सफ़र के आगे हम जोड़ दिया जाए तो हम क्या बन जाएगा, Sabqa बन जाएगा। वतन के आगे अगर हम जोड़ दिया जाए तो हम वतन बन जाएगा, यानी कि हम Sabqa कहलाएगा। हम राह, हम सफ़र, हम वतन, इन सभी में हम क्या है, Sabqa है। नौजवान, नौ बहार, नौ निहाल, नौ खेज़। अच्छा, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रा लिख कर बताइएगा कि नौ निहाल का मतलब क्या होता है, ज़रा मैं भी आप सभी लोगों से जानना चाहूँगी, ठीक है। तो नौजवान, नौ बहार, नौ निहाल, नौ खेज़, ठीक है। तो इन सभी लफ्ज़ में नौ जो है ना वो Sabqa है। उसी तरीके से साहब दौलत, साहब कमाल, साहब अक़ल, ठीक है। इन सभी लफ्ज़ में स्टार्टिंग में क्या जुड़ा है, साहब, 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 ठीक है। तो यहाँ पर साहब क्या कहलाएगा, Sabqa कहलाएगा, यानी कि यहाँ पर कुछ देर के लिए साहब जो है ना वो Sabqa बन जाएगा, क्योंकि स्टार्टिंग में जुड़ा हुआ है साहब दौलत, साहब कमाल, ठीक है। उसी तरीके से पेश भी क्या है, एक Sabqa है, पेशकश, पेश खिस्म, पेश खिदमत, पेशवा, तो ये क्या कहलाएगा, पेश Sabqa कहलाएगा। अहल भी जो है Sabqa कहलाएगा, जैसे कि अहल वतन, अहल ज़बान, अहल खाना आप लोग सुने होंगे। तो स्टार्टिंग में क्या है, अहल है, तो इसको क्या कहेंगे, Sabqa कहेंगे। ये इंपॉर्टेंट Sabqa थे जिससे आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब वो जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना कि मंदरजा ज़ैल में से Sabqa वाले लफ्ज़ की निशानदही कीजिए, तो उसमें चार ऑप्शन दिया रहेगा, ठीक है। चार ऑप्शन में तीन ऑप्शन में तो लाहका वाला लफ्ज़ होगा, यानी कि मतलब ऐसे लफ्ज़ होंगे जिनके लास्ट में हर्फ जुड़े हुए होंगे, और उसमें से एक ऐसा ऑप्शन होगा जिसमें Sabqa होगा, यानी कि वो शब्द जो है ना स्टार्टिंग में जुड़े हुए हरूफ से मिलकर बना हुआ होगा, ठीक है, शुरू में जुड़े हुए हरूफ से मिलकर बना होगा, यानी कि उसमें Sabqa वाला लफ्ज़ होगा। तो इन्हीं सभी, ये जितना भी मैं लिखी हूँ ना Sabqa वाले लफ्ज़, इन्हीं में से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर नहीं। ये इंपॉर्टेंट है, ये सारे इंपॉर्टेंट Sabqa है जिसको याद रखना आप लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है। इसमें तो गुंजाइश ही नहीं है कि आप लोग भूल जाए, भूलने की बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं है। ये जितने भी Sabqa है ना इसको याद कर लीजिएगा। अन, बद, बे, बा, गैर, खुश, जेर, ला, ना, जी, कम, हम, नौ, साहब, पेश, अहल, ये इंपॉर्टेंट आप लोगों के Sabqa है, याद रखिएगा। अब हम लोग इसके अगले वीडियो में लाहका को समझेंगे। लाहका जितने भी हो सकते हैं जो इंपॉर्टेंट है आप लोग के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको आप लोगों को बता दिया जाएगा। आज का ये वीडियो समझ में आया कि नहीं, कैसा लगा आप लोगों को, जो कुछ भी आप लोगों को समझाया गया है समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बता दीजिएगा, और वीडियो को फटाफट लाइक कर देना है अभी तक आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो, और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो मैं आप लोगों से हमेशा कहती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोज़ अपलोड किए जाते हैं। आप सभी लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिक के साथ जो है ना कॉन्टेंट प्रोवाइड किया जाता है, तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे इसलिए मेक श्योर कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लिए हों, ठीक है। चलिए इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।